हेलो बच्चों, हाय एवरीवन। चलिए बच्चों, MagneticEffect of Current के और कॉन्सेप्ट की बातचीत करते हैं, चेक करते हैं बाकी वायर के लिए Magnetic Field की वैल्यू क्या होगी। तो देखो बच्चों, अभी तक हमने डिस्कस किया था, अगर आपको कोई भी स्ट्रेट वायर दी हुई हो, चाहे वो फाइनाइट लेंथ की हो, अदरवाइज वो इनफाइनाइट लेंथ की हो, ठीक है, या वो सेमी इनफाइनाइट लेंथ की हो, इन सब के लिए Magnetic Field की वैल्यू क्या होगी। सबसे पहले तो हमने इंडिविजुअल इंडिविजुअल सारे केसेस के लिए Magnetic Field निकाला, फिर इनके कंपोजिट भी बनाए थे, जैसे कोई भी वायर फ्रेम हमें दे दिया है तो उस वायर फ्रेम के लिए Magnetic Field क्या होगा। That means only straight conductor के लिए हम Magnetic Field की बातचीत कर रहे थे कि अगर हमें स्ट्रेट कंडक्टर दिया हुआ है उसके लिए Magnetic Field की वैल्यू को किस तरीके से लिखा जाएगा, राइट। अब बातचीत करते हैं बच्चों अगले टॉपिक की। अब बातचीत करते हैं अगर हमें Circular Arc दिया जाएगा तो उसके लिए Magnetic Field कैसे लिखेंगे। फिर हम Circular Arc और स्ट्रेट वायर दोनों को मर्ज करके Magnetic Field निकालने का ट्राई करेंगे। तो देखिए कैसे कैसे कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ पर बन सकते हैं, कैसी कैसी प्रॉब्लम्स हमारे यहाँ पर आती हैं, ये पूरा कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करते हैं। चलिए तो हेडिंग डालो बच्चों, Magnetic Field due to Circular Arc, Magnetic Field due to Circular Arc और वायर, ठीक है। Circular Arc दिया हुआ है, वायर दी हुई है, इसके लिए Magnetic Field कितना होगा इसके बारे में बातचीत करते हैं। देखो बच्चों, लेट से मैं बोल देता हूं आपको, ये कोई भी एक सर्कुलर लूप दिया हुआ है, ये कोई भी एक सर्कुलर लूप आपको दिया हुआ है, क्लियर। और आपको बोला है कि ये जो सर्कुलर लूप है, इस सर्कुलर लूप का ये तो अपना सेंटर है, ये तो सर्कुलर लूप का सेंटर है, रेडियस इसकी है आर, राइट। इसमें करंट फ्लो हो रहा है आई, कितना करंट इस लूप में फ्लो हो रहा है अपना आई। तो आपको बताना है ये जो सर्कुलर वायर है, ये सर्कुलर फ्रेम जो है, इसमें कितना Magnetic Field सेंटर पे प्रोड्यूस होगा। सबसे पहले हम बातचीत करते हैं बेटा सेंटर पर Magnetic Field की स्ट्रेंथ क्या होगी, पहले हम सेंटर पे निकालते हैं। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, कितना Magnetic Field सेंटर पर आएगा, किस तरीके से अप्रोच होगा। तो आपने पढ़ा है बच्चों Biot Savart law. As per the Biot Savart statement, Magnetic Field due to the small length. अगर मैं कोई भी एक स्मॉल लेंथ लेता हूँ, लेट से मैं एक स्मॉल लेंथ यहाँ पर ये कंसीडर कर लेता हूँ डीएल, मैं यहाँ पर कोई भी एक ही स्मॉल लेंथ कंसीडर कर लेता हूँ और ये जो स्मॉल लेंथ है डेट is a D L, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ Magnetic Field due to the small length which is denoted by D B that is equal to होगा mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. Magnetic Field की वैल्यू इस स्मॉल लेंथ के लिए कितनी होगी, mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. यहाँ पर म्यू नॉट अपना कांस्टेंट है, आई करंट है, थीटा डी एल में और आर में एंगल है, ये सारी बातचीत हमने पढ़ी हुई है। और अगर मुझे नेट Magnetic Field लिखना होगा कि टोटल कितना होगा तो उसको आप निकाल सकते हो by integration which is equal to होगा integration of mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. By following the integration mu naught upon 4 pi I D L sin theta upon r square. ऐसे अगर आप इंटीग्रेशन फॉलो करते हो तो इंटीग्रेशन से इसे बड़ी आसानी से निकाल सकते हो। आ रही बात समझ में? चलिए चेक करते हैं कैसे इंटीग्रेशन को सॉल्व किया जाएगा। तो देखो बच्चों, ये जो डी एल है, इस डी एल की सेंटर पॉइंट से डिस्टेंस कितनी है, आर। ये आपका डी एल वेक्टर है, ये आर है, तो ऑल टाइम डी एल और आर में एंगल कितना है, 90। जैसे डी एल अपना मूव करके यहाँ पर आएगा तो भी डिस्टेंस कितना रहेगा, आर, और एंगल कितना रहेगा, 90। डेट मीन मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर जो थीटा है बच्चों वो तो अपना हो गया है 90, जो डिस्टेंस स्मॉल are है ये हमेशा कैपिटल आर के इक्वल ही रहने वाला है, क्योंकि डी एल तो लेंथ के अलोंग मूव करेगा और लेंथ बेटा इसकी सरकमफेरेंस है, राइट। अगर मैं ये वैल्यू यहाँ पे पुट करूँगा तो Magnetic Field that is equal to जो जो कांस्टेंट है ये बाहर आ जाएगा, म्यू नॉट कांस्टेंट है, आई कांस्टेंट है, 4 पाई फिक्स है, ये कैपिटल आर भी हमारा फिक्स है, ये भी बाहर आ जाएगा, थीटा 90 साइन 90 हो गया 1। That mean Magnetic Field due to this circular wire frame which is equal to होगा mu naught I upon 4 pi R square integration of D L. और अगर बच्चों मैं डी एल का इंटीग्रेशन करता हूँ, ये इस कंप्लीट सर्किल की लेंथ के इक्वल होगा, तो आप बोल सकते हो बेटा Magnetic Field that is equal to होगा mu naught I upon 4 pi R square, D L को हम क्या लिख सकते हैं अपना 2 पाई आर. 2 पाई से तो अपना 2 पाई कैंसिल आउट होगा, आर से स्क्वायर जाएगा, that mean Magnetic Field due to this circular wire at centre which is equal to होगा mu naught I upon two R. ये कंप्लीट Circular Wire के लिए जो Magnetic Field आएगा, इस Magnetic Field की वैल्यू होगी अपनी mu naught I upon two R. I यहाँ पर करंट है जो इस Circular Wire में फ्लो हो रहा है, आर इसका रेडियस है, ठीक है, म्यू नॉट अपना कांस्टेंट है। ओवरऑल Magnetic Field हो जाएगा mu naught I upon two R. ये एकदम आसान सा अप्रोच है, एकदम आसान सा तरीका है, इस तरीके से हम Magnetic Field को लिख सकते हैं।
आ रही है बात समझ में? और अगर मैं डायरेक्शन की बात करूंगा तो मैंने हमेशा आपको बताया है जब भी Magnetic Field की बात होगी तो डायरेक्शन के लिए बेटा हम राइट हैंड यूज में लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर भी हम क्या यूज में लेंगे, राइट हैंड रूल। किस तरीके से यूज में लेना है, तो फिंगर्स को करंट के रोटेशन की डायरेक्शन में कर्ल करो तो थंब जा रहा है आउटवर्ड, डेट मीन यहाँ पर Magnetic Field की जो डायरेक्शन होगी वो होगी आउटवर्ड। अगर करंट ऐसे फ्लो हो रहा है तो फिंगर को करंट की डायरेक्शन में कर्ल किया, थंब जा रहा है आउटवर्ड, इस वाले केस में Magnetic Field आएगा आउटवर्ड। अगर मैं बोल देता हूँ बेटा करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, यहाँ पर फिंगर्स को करंट की डायरेक्शन में कर्ल किया, थंब जा रहा है अंदर, तो यहाँ पर ये हो जाएगा Magnetic Field इनवर्ड। बात आ रही है समझ में? इस तरीके से हम Magnetic Field को लिखने वाले हैं। यहाँ पर एकदम सिंपल सा तरीका है, समझ लो इसे कि Magnetic Field को अगर मैं लिखूंगा तो राइट हैंड रूल हमें यूज में लेना है, राइट हैंड रूल को फॉलो करके आप Magnetic Field भी निकाल सकते हो। आ रही बात समझ में कि अगर हमें कंप्लीट एक सर्किल दिया जाए तो कंप्लीट सर्किल के लिए Magnetic Field की जो वैल्यू होगी विच इज इक्वल टू होगा this one, that is equal to होगा this one mu naught I upon two R. इसे नोट डाउन कर लो, फिर इस पर हम न्यूमेरिकल की बातचीत करेंगे। पहले इससे रिलेटेड और भी जो जो थ्योरेटिकल हमारे कॉन्सेप्ट हैं उनको हम चेक कर लेते हैं, फिर फर्दर हम न्यूमेरिकल्स की बातचीत करेंगे। नोट डाउन करो बच्चों इसे। चलिए अगली बात करते हैं। देखो बच्चों, जैसे मैं ऐसे बोल देता हूँ, लेट से आपको कोई भी अब Circular Arc दिया हुआ है, कंप्लीट सर्किल हमें नहीं दिया हुआ है, कंप्लीट सर्किल की जगह हमें बेटा कोई भी Circular Arc दिया है। क्लियर? जैसे मैं हाफ सर्किल यहाँ पर ले लेता हूँ, कोई भी अपने पास हाफ सर्किल का अगर टूल है तो इसमें कोई हाफ सर्किल का, जैसे मैं ऐसे बोल देता हूँ आपको ये बेटा कोई भी एक Circular Arc दिया हुआ है और इस Circular Arc में करंट फ्लो हो रहा है आई, आपको बताना है इस Circular Arc के लिए सेंटर पर Magnetic Field की वैल्यू क्या होगी, जिसकी रेडियस है आर। क्लियर? इसकी रेडियस है आर, आपको बताना है इस Circular Arc के लिए Magnetic Field क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, अभी आपने पढ़ा है Magnetic Field that is equal to आता है mu naught I upon four pi R square integration of D L.
अभी जब मैंने इसको सॉल्व किया था तो रिजल्ट आया था बच्चों हमारा ये वाला। अगर कंप्लीट सर्किल था तो डीएल की वैल्यू हमने पुट कर दी थी टू पाई आर, अगर आधा सर्किल है तो डीएल की वैल्यू हो जाएगी पाई आर, वन फोर्थ है तो पाई आर अपॉन टू। जितनी भी लेंथ है उस लेंथ को आप पुट कर दोगे। जैसे अगर मुझे बेटा यहाँ पर हाफ सर्किल दिया हुआ है और मुझे हाफ सर्किल के लिए लिखना है तो मैं बोल दूंगा Magnetic Field हो जाएगा mu naught I upon four pi R square, D L की वैल्यू होगी अपनी यहाँ पर पाई आर. पाई से तो पाई कैंसिल आउट होगा, स्क्वायर से आर कैंसिल आउट होगा, so the Magnetic Field that is equal to होगा mu naught I upon four R. Magnetic Field which is equal to आएगा mu naught I upon four R. इस तरीके से हम Magnetic Field को लिख सकते हैं। आ रही है बात समझ में? इस तरीके से हम Magnetic Field को नोट डाउन कर सकते हैं। Magnetic Field which is equal to होगा mu naught I upon four R. अगर आपको वन फोर्थ सर्किल देता कि आपको बोला है बेटा कोई भी एक ये वन फोर्थ सर्किल है, इसके लिए आपको बताना है Magnetic Field की वैल्यू सेंटर पे क्या होगी, करेक्ट। तो आप लिखते बेटा यहाँ पर B that is equal to होगा mu naught I upon four pi R square, इसकी लेंथ हमारी कितनी बन जाएगी पाई आर अपॉन टू। पाई से तो पाई जाता, आर से स्क्वायर जाता, तो B that is equal to आता है यहाँ पर mu naught I upon eight R. बात आई समझ में? इस तरीके से हम Magnetic Field को निकाल रहे होते हैं। इसके लिए होगा mu naught I upon four R, इसके लिए हमारा Magnetic Field आएगा mu naught I upon eight R, correct. चलिए तो इसे भी आप नोट डाउन करो, फिर हम आगे की बातचीत करते हैं, अगले और कॉन्सेप्ट की बातचीत करते हैं और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स इनके देखते हैं, कहाँ कहाँ पर कैसी प्रॉब्लम हमारी फ्रेम हो सकती है। लिख लो बच्चों इसे, Magnetic Field due to a Circular Arc. Direction निकालने का वही राइट हैंड रूल, फिंगर को कर्ल किया, थंब अंदर जा रहा है तो इसके लिए Magnetic Field अंदर। अगर इसमें करंट ऐसे है, फिंगर को कर्ल किया, थंब आउटवर्ड जा रहा है तो इसके लिए Magnetic Field होगा आउटवर्ड, ठीक है। डायरेक्शन हम सेम उसी तरीके से निकालेंगे जिस तरीके से हम निकालते हुए आए हैं। आ रही है बात समझ में? चलिए फिर अगले न्यूमेरिकल की बात करते हैं, कैसा न्यूमेरिकल हमारा यहाँ पर फ्रेम हो सकता है, कैसे क्वेश्चंस अपने यहाँ पर फ्रेम हो सकते हैं, उनको चेक करते हैं। चलो बच्चों न्यूमेरिकल्स की बातचीत करते हैं, कैसे न्यूमेरिकल हमारे Circular Arc वाले क्वेश्चन पे बनते हैं। देखो बच्चों, लेट से मैं ऐसे बोल देता हूँ, आपको दिया हुआ है ये कोई भी एक वायर फ्रेम है जिसमें करंट कुछ इस टाइप से फ्लो हो रही है, यहाँ से ये एक वायर हमें दी हुई है, ठीक है। आपको निकालना है पॉइंट ओ पर Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू क्या होगी। हमें क्या डिटरमाइन करना है, पॉइंट ओ पर Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू क्या होगी, ये मुझे निकालना है।
देखिए कैसे किया जाएगा सॉल्व, एक क्वेश्चन आप समझ लो, फिर मैं एक साथ क्वेश्चंस लिखूंगा, उनको आप सॉल्व करने का ट्राई करना कैसे Magnetic Field की स्ट्रेंथ निकालोगे। देखो बच्चों, अगर मैं यहाँ पर इस सेक्शन की बातचीत करूँ तो ये जो सेक्शन है ये तीन सेक्शन से मिलकर बना है, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। एक यहाँ पर सेमी इनफाइनाइट वायर है, फिर एक सेमी सर्किल है, फिर एक सेमी इनफाइनाइट वायर है। इन तीनों सेक्शन को मिला के कंप्लीट सेगमेंट हमारा रेडी हुआ है। तो मुझे बताना है इस पूरे सेगमेंट के लिए ऊपर Magnetic Field क्या होगा। अगर मैं पहले सेगमेंट के लिए बातचीत करूं तो पॉइंट वायर के जस्ट ऊपर है, और अगर पॉइंट ऊपर है तो Magnetic Field क्या होगा, जीरो। आपने पढ़ रखा है अगर पॉइंट वायर के ही ऊपर हो तो Magnetic Field की वैल्यू होगी जीरो। सेम अगर मैं इस वायर के लिए बातचीत करूं तो यहाँ पर भी पॉइंट वायर के बिल्कुल ऊपर है, इसके लिए भी Magnetic Field की वैल्यू अपनी होगी जीरो। आ रही है बात समझ में? और अगर बेटा मैं सेकंड सेमी सर्किल के लिए बातचीत करता हूँ तो सेमी सर्किल के लिए आपने पढ़ रखा है Magnetic Field होता है mu naught I upon four pi R square integration of D L, ठीक है। और इस डी एल को अगर मैं सॉल्व करके लिखता हूँ तो ये डी एल हमारा आ जाता है बेटा आर थीटा। डी एल की लेंथ क्या होगी, आर थीटा। अगर कंप्लीट सर्किल है तो थीटा टू पाई हो जाएगा, आधा है तो पाई हो जाएगा, सिंपल। That means are से तो ये स्क्वायर हमारा कैंसिल आउट हो गया। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये होगा mu naught I upon four pi R, semi circle दिया हुआ है तो थीटा की वैल्यू हो जाएगी पाई। तो यहाँ पर ये सॉल्व करने पाएगा हमारा mu naught I upon four R. अरे बात समझ में, सेमी सर्किल के लिए Magnetic Field कितना आ जाएगा, mu naught I upon four R. इसकी डायरेक्शन अगर चेक करोगे, फिंगर्स को कर्ल किया तो थंब अंदर जा रहा है, that mean direction of Magnetic Field आएगी अपनी इनवर्ड। तो ये जो सेमी सर्किल है इसके लिए Magnetic Field इतना होगा, फर्स्ट और थर्ड के लिए जीरो हो जाएगा। अगर आप नेट Magnetic Field लिखोगे वो ओनली बी टू के कारण होगा, विच इज इक्वल टू होगा mu naught I upon four R and direction, direction is in inward direction, ठीक है। डायरेक्शन कहाँ होगी इसकी, इनवर्ड में। इस तरीके से हम Magnetic Field को लिख सकते हैं। आ रही बात समझ में? तो अब हम करने वाले क्या है कि मैं स्ट्रेट वायर और Circular Wire दोनों को मिक्सअप करके क्वेश्चंस की हम बातचीत करेंगे, Magnetic Field की स्ट्रेंथ को निकालने का ट्राई करेंगे, Magnetic Field की स्ट्रेंथ क्या होगी। चलिए तो इस क्वेश्चन को आप कॉपी करो, अगले क्वेश्चन की बातचीत करते हैं, नेक्स्ट प्रॉब्लम ले लेते हैं। देखो बच्चों, जैसे अगली प्रॉब्लम मैं ले लेता हूँ। लेट से आपको दिया हुआ है बेटा, एक तो ये कोई भी एक सर्किल है, ठीक है, एक दूसरा ये आपको सर्किल दिया हुआ है, दूसरा ये कोई भी एक सर्किल है, करेक्ट, इसमें भी कलर फिल कर देते हैं, ये भी। ऐसे आपको सेमी सर्किल कॉन्सेंट्रिक सर्किल्स दिए हुए हैं। आपको बोला है बेटा इसमें करंट फ्लो हो रहा है I in this direction and radius of this small circle that is equal to है R, radius of this big circle that is equal to है टू आर, और इसमें करंट फ्लो हो रहा है आई सेम, लेकिन ये अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। आपको बताना है ओ पॉइंट पर Magnetic Field क्या होगा। क्वेश्चन समझ में आ रहा है? आपको निकालना है ओ पॉइंट पर Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू क्या होगी। देखो बच्चों कैसे निकालेंगे। अगर मैं बेटा यहाँ पर बातचीत करूँ तो यहाँ पर ये एक पहला सर्किल है, ये सेकंड सर्किल है। मैं पहले सर्किल के लिए Magnetic Field लिख लूँ, सेकंड के लिए Magnetic Field लिख लूँ और दोनों का वेक्टर सम कर दूँ तो मेरे पास नेट Magnetic Field आ जाएगा। एकदम सिंपल सी अप्रोच है। पहले सर्किल के लिए Magnetic Field लिख लूँ, सेकंड सर्किल के लिए Magnetic Field लिख लूँ, दोनों का मैं वेक्टर सम कर दूँ तो मेरे पास नेट Magnetic Field आ जाएगा, राइट। अगर बच्चों मैं पहले सर्किल के लिए Magnetic Field लिखता हूँ तो आपने पढ़ा है Circular Arc, सर, Circular Wire के लिए Magnetic Field होता है mu naught I upon two R. इसमें करंट I है, रेडियस are है, तो इसका हो जाएगा mu naught I upon two R. और डायरेक्शन किधर होगी, फिंगर्स को कर्ल किया तो थंब अंदर जा रहा है, डेट मीन Magnetic Field की डायरेक्शन अपनी आ जाएगी इनवर्ड। Magnetic Field अपना किधर होगा, इनवर्ड, सिंपल। सेम वे में बच्चों अगर मैं सेकंड वायर के लिए Magnetic Field लिखता हूँ बी टू, तो देखिए इसके लिए लिखोगे तो यहाँ पर भी ये कंप्लीट सर्किल है तो ये होता है mu naught I upon two R, बस इसकी रेडियस are की जगह कितनी गिवन है हमें टू आर, तो रेडियस की वैल्यू पुट कर दोगे। अगर डायरेक्शन लिखोगे, फिंगर्स को कर्ल किया तो थंब आउटवर्ड जा रहा है, डेट मीन इसके लिए डायरेक्शन आ जाएगी अपनी आउटवर्ड। आपने क्या किया, पहले सर्किल के लिए Magnetic Field लिख लिया, सेकंड के लिए लिख लिया, बी वन और बी टू मैंने डिटरमाइन कर लिए। अगर मैं ये वैल्यू यहाँ पे बच्चों पुट करता हूँ बी नेट, तो ये यहाँ से हमारा आ जाएगा mu naught I upon four R, जो कि अपना होगा बेटा इनवर्ड डायरेक्शन, क्योंकि एक आउटवर्ड है एक इनवर्ड है, नेट निकालोगे तो माइनस हो जाएगा। क्लियर? तो एकदम सिंपल से न्यूमेरिकल बनते हैं, बस आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर आपने बेसिक को काफ़ी अच्छे से पढ़ रखा है तो आप Magnetic Field की स्ट्रेंथ को ईजिली डिटरमाइन कर सकते हो, ईजिली आप कैलकुलेट कर सकते हो, कहीं भी आपको कैसी भी दिक्कत नहीं आने वाली है। करेक्ट? चलिए जैसे एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक और न्यूमेरिकल मैं ले लेता हूँ बेटा। लेट से आपको बोला है ये कोई भी एक्स एक्सिस है, ये कोई भी वाई एक्सिस है and that is a Z axis, ये अपन को कोई भी जेड एक्सिस दी हुई है, ठीक है। आपको बोला है जो वायर फ्रेम है वो कुछ ऐसे है, एक वायर कुछ ऐसे जा रही है, फिर ये सेमी सर्किल है, फिर ये वायर ऐसे।
इस टाइप से आपको वायर फ्रेम दिया हुआ है, इसमें करंट जा रहा है आई, फिर ऊपर जा रहा है आई, आई अपना रिटर्न आ रहा है, और ये ऐसे सेमी इनफाइनाइट वायर है। आपको बताना है पॉइंट ओ पर Magnetic Field कितना होगा। आपको क्या निकालना है, पॉइंट ओ पर Magnetic Field की स्ट्रेंथ को कैलकुलेट करना है, पॉइंट ओ पर Magnetic Field कितना होगा। ये वाले एग्जाम्पल को कॉपी करो, नेक्स्ट न्यूमेरिकल को सॉल्व करना स्टार्ट करो बच्चों। पॉइंट ओ पर हमें Magnetic Field की स्ट्रेंथ निकालनी है। किस तरीके से इसको सॉल्व किया जाए कि हमारा पॉइंट ओ पर Magnetic Field आ जाए। और सेम वही है, स्ट्रेट वायर के लिए आपने Magnetic Field निकालना पड़ा है, सेमी सर्किल के लिए आपने Magnetic Field निकालना पड़ा है, तो आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हो वो पॉइंट ओ पर Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू क्या होगी। चलिए चेक करते हैं। देखो जो सॉल्व कर रहे हैं वो वीडियो को पॉज कर लो, बाकी मेरे साथ समझ लो। अगर बच्चों मैं यहाँ पर बातचीत करूँ तो ये जो सेगमेंट है ये भी तीन सेगमेंट से मिलके बना है, वन टू एंड थ्री, राइट। अगर मैं फर्स्ट सेगमेंट के लिए Magnetic Field की स्ट्रेंथ लिखता हूँ तो करंट कुछ ऐसे जा रहा है, that means fingers को करंट की डायरेक्शन में, सॉरी थंब को करंट की डायरेक्शन में, फिंगर्स को पॉइंट की डायरेक्शन में, तो पाम जा रहा है इनवर्ड। इसके लिए Magnetic Field किधर आएगा बेटा, इनवर्ड डायरेक्शन, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, करेक्ट। सेम इस वाले के लिए निकालूँगा, थंब को करंट, फिंगर्स को पॉइंट, तो इसके लिए भी पाम जा रहा है बेटा डाउनवर्ड, तो इसके लिए भी Magnetic Field आएगा डाउनवर्ड। तो अगर मैं फर्स्ट वायर के लिए Magnetic Field स्ट्रेंथ लिखता हूँ तो ये होगा mu naught I upon four pi R, because that is a semi infinite wire, और इसकी डायरेक्शन आ जाएगी अपनी माइनस जे। सेम अगर मैं थर्ड के लिए लिखूंगा, ये भी सेमी इनफाइनाइट है, डायरेक्शन भी सेम है, तो जितना बी वन आएगा उतना ही अपना बी थ्री आ जाएगा। तो बी वन और बी थ्री तो अपने कैलकुलेट हो गए। अगर मुझे बी टू लिखना है तो B two is a semi circle, semi circle के लिए अभी हमने निकाला है that is a mu naught I upon four, right. And the direction अगर मैं लिखता हूँ तो बेटा यहाँ पर थंब जा रहा है इनवर्ड, तो ये होगा माइनस के के के। आई बात समझ में? मैंने क्या किया, बी वन को निकाल लिया, बी थ्री निकाल लिया और सेम बी टू भी हमने कैलकुलेट कर लिया, बी टू की वैल्यू क्या होगी। अगर आपको नेट लिखना है बी नेट, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, इनका रिजल्टेंट, और रिजल्टेंट निकालोगे, एक जेड एक्सिस में है, एक, एक वाई एक्सिस में है, तो ये होगा B one plus B three का होल स्क्वायर प्लस बी टू का होल स्क्वायर। आपके पास बी वन और बी थ्री की भी वैल्यू है, आपके पास बी टू की भी वैल्यू है। ये वैल्यूज आप यहाँ पर पुट करोगे तो आपके आंसर आसानी से कैलकुलेट हो जाएंगे। बी वन बी थ्री भी मुझे पता है, बी टू भी पता है, ये वैल्यूज मैं यहाँ पर पुट करता हूँ तो मेरे आंसर आसानी से निकल जाएंगे। आप इजीली डिटरमाइन कर सकते हो नेट Magnetic Field कितना होगा। क्लियर? तो आपको कैसे भी क्वेश्चन को घुमा फिरा के दे दे, आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हो, बस आपको बेसिक क्लियर होना चाहिए। चलिए इसे नोट डाउन करो और आगे की बातचीत करते हैं, अगले कॉन्सेप्ट को चेक करते हैं। देखो बच्चों, जैसे मैं अगर अगला कॉन्सेप्ट ले लेता हूँ, लेट से आपको इस टाइप से वायर फ्रेम दिया हुआ है, आपको इस टाइप से वायर फ्रेम दिया हुआ है, ये कोई भी ओ पॉइंट है, रेडियस है आर, इसमें करंट फ्लो हो रहा है अपना आई। आपको बताना है बेटा Magnetic Field स्ट्रेंथ क्या होगी, Magnetic Field कितना होगा ये मुझे डिटरमाइन करना है। ओ पॉइंट पर Magnetic Field की स्ट्रेंथ क्या होगी, ठीक है। तो सेम वही स्ट्रेट कंडक्टर और Circular Arc को मैंने ज्वाइन किया है, आपको बताना है Magnetic Field क्या होगा। ऐसे ही एक और क्वेश्चन मैं ड्रॉ कर देता हूँ। सेम ओ पॉइंट पर आपको Magnetic Field निकालना है, करंट फ्लो हो रहा है अपना ओ पॉइंट पर Magnetic Field की स्ट्रेंथ क्या होगी ये हमको बताना है। क्वेश्चंस को रीड करो, टैली करो अच्छे से क्वेश्चन को और सॉल्व करना स्टार्ट करो। क्या कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ पर अप्लाई होगा, किस तरीके से Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू को डिटरमाइन किया जाए। एकदम बेसिक है, आसानी से सॉल्व कर सकते हो, बस कॉन्सेप्ट को आपको अच्छे से समझना है। कॉन्सेप्ट को आपने एक बार अच्छे से रियलाइज कर लिया, समझ लिया तो ईजिली आप इसके आंसर्स भी निकाल पाओगे, ईजिली आप लिख पाओगे Magnetic Field की वैल्यू क्या होगी। बाकी मेरे साथ समझ लो बच्चों कैसे निकालेंगे। देखो जैसे अगर बच्चों मैं इसमें बातचीत करता हूँ तो ये जो फ्रेम है ये तीन सेगमेंट से मिलके बना है, वन टू थ्री, राइट। मैं तीनों सेगमेंट के लिए Magnetic Field की स्ट्रेंथ लिख लूँ तो मेरा नेट Magnetic Field आ जाएगा। मैं तीनों के लिए Magnetic Field स्ट्रेंथ लिख लूँ तो मेरा नेट Magnetic Field कैलकुलेट हो जाएगा, नेट Magnetic Field की वैल्यू आ जाएगी कि Magnetic Field कितना होगा। आई बात समझ में नहीं आई? यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? नहीं है? चलिए चेक करते हैं बच्चों Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू क्या होगी, किस तरीके से Magnetic Field की स्ट्रेंथ को लिखा जाएगा। तो देखो बच्चों ये तो अपनी एक सेमी इनफाइनाइट वायर है। सेमी इनफाइनाइट वायर है, थंब को करंट की डायरेक्शन में, फिंगर्स को पॉइंट की डायरेक्शन में, तो पाम किधर जा रहा है? आउटवर्ड। डेट मीन इसके लिए जो Magnetic Field आएगा हमारा बी वन, ये तो किधर आएगा? आउटवर्ड। सेम इसके लिए कैलकुलेट करूं, थंब को करंट की डायरेक्शन में, फिंगर्स को पॉइंट की डायरेक्शन में, तो इसके लिए भी पाम जा रहा है हमारा आउटवर्ड, तो यहाँ भी Magnetic Field किधर आएगा? आउटवर्ड। और अगर इसके लिए निकालूं तो बेटा फिंगर्स को कर्ल किया तो थंब जा रहा है आउटवर्ड, तो इसके लिए भी जो Magnetic Field आएगा ये भी हमारा आएगा आउटवर्ड डायरेक्शन। सबसे पहले तो मैंने क्या किया, राइट हैंड रूल फॉलो करके मैंने direction of Magnetic Field calculate कर लिया कि Magnetic Field कौन सी डायरेक्शन में होगा। अब बस मुझे Magnetic Field की स्ट्रेंथ को लिखना है कि Magnetic Field की स्ट्रेंथ होगी क्या। देखिए कैसे लिखा जाएगा। अगर बच्चों मैं बी वन के लिए लिखता हूँ Magnetic Field की स्ट्रेंथ, तो ये आएगा हमारा mu naught I upon four pi R.
और डायरेक्शन किधर आ गई, आउटवर्ड। अगर मैं बी टू लिखता हूँ तो बच्चों बी टू आएगा हमारा mu naught I upon four R, और इसकी भी डायरेक्शन किधर आ रही है अपनी, आउटवर्ड। सेम अगर मैं बच्चों बी थ्री के लिए लिखता हूँ तो बी थ्री आएगा हमारा mu naught I upon four pi R, और इसकी भी अपनी डायरेक्शन किधर आ जाएगी, आउटवर्ड। यहाँ से अगर मैं नेट Magnetic Field लिखूंगा तो नेट Magnetic Field हमारा क्या हो जाएगा बेटा, vector sum of all individual Magnetic Field, सभी का वेक्टर सम होगा। अगर मैं यहाँ से बेटा नेट Magnetic Field लिखूंगा तो ये होगा mu naught I upon four pi R plus mu naught I upon four R plus mu naught I upon four pi R. इस तरीके से हम नेट Magnetic Field को कैलकुलेट कर सकते हैं। नेट का आंसर अपना क्या आएगा, करेक्ट। एकदम आसान सी अप्रोच है, आसान सा तरीका है। आपको Magnetic Field को डिटरमाइन करना है, बस उनकी वैल्यूज़ को आप पुट करते हुए चले जाओ, आपके आंसर्स इजीली कैलकुलेट होते चले जाएंगे। जैसे अगर मैं इस कॉन्सेप्ट में बातचीत करूं, मुझे इसके लिए निकालना है Magnetic Field की स्ट्रेंथ क्या होगी, तो सेम ये भी हमारा तीन सेगमेंट से फॉर्म हुआ है। मैं तीनों अलग-अलग सेगमेंट के लिए Magnetic Field की वैल्यू लिख लूँ तो मेरा Magnetic Field स्ट्रेंथ कैलकुलेट हो जाएगा। जैसे अगर इसमें बातचीत करूं, थंब को करंट, फिंगर को पॉइंट, तो पाम जा रहा है आउटवर्ड, तो पहले के लिए तो Magnetic Field किधर आ गया, आउटवर्ड। सेकंड के लिए फिंगर्स को कर्ल किया तो थंब जा रहा है बच्चों हमारा आउटवर्ड, तो इसके लिए भी Magnetic Field अपना किधर आ जाएगा, आउटवर्ड। और थर्ड के लिए भी अपना Magnetic Field किधर आ जाएगा, आउटवर्ड, राइट। तो अगर बच्चों मैं यहाँ पर लिखूंगा नेट Magnetic Field, तो नेट Magnetic Field क्या होगा, vector sum of all individual Magnetic Field, vector sum of all individual Magnetic Field. That means मैं बोल सकता हूँ बेटा net Magnetic Field which is equal to होगा mu naught I upon four pi R plus mu naught I upon, यहाँ पर इसको अगर आप देखोगे that is a four pi R multiplied by theta which is a pi upon two. Theta कितना होगा अपना, pi by two. Circular arc के लिए पढ़ा है ना आपने, Circular Arc के लिए Magnetic Field होता है mu naught I upon four pi R multiplied by theta, correct. Plus अगर बेटा मैं थर्ड के लिए लिखूंगा तो ये भी कितना आएगा, mu naught I upon four pi R. बस इसको मैं सॉल्व कर लूँ तो नेट Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी। किसी भी टाइप का वायर फ्रेम दे दे, सर्कुलर और स्ट्रेट कंडक्टर को अगर कनेक्ट करके दिया हुआ है तो हम Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। बस हमें बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि इसे सॉल्व करने का तरीका क्या है। चलो बच्चों इनको भी आप नोट डाउन करो, इन न्यूमेरिकल्स को भी, फिर बातचीत करते हैं और कैसे न्यूमेरिकल हम यहाँ पर बना सकते हैं और कैसा कॉन्सेप्ट हम यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। कॉपी कर लो, एक ही तरीका है, एक ही कॉन्सेप्ट है, बस स्ट्रेट कंडक्टर को अच्छे से समझ लेना है, Circular Wire को अच्छे से समझ लेना है, तो सारे कॉन्सेप्ट आप इजीली सॉल्व कर पाओगे।
चलो जैसे अगला ले लेते हैं, लेट्स से नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ। आपको दिया हुआ है बच्चों, ये कोई भी एक्स एक्सिस है, ये कोई भी वाई एक्सिस है। यहाँ पर इसमें बेटा करंट फ्लो हो रहा है अंदर I that is equal to 2 ampere, और इसमें करंट फ्लो हो रहा है बाहर I that is equal to 2 ampere. ठीक है, आपको बोला है बच्चों ये वाली जो डिस्टेंस है डेट इज अ 30 सेंटीमीटर, और ये वाली भी डिस्टेंस अपनी 30 सेंटीमीटर। यहाँ पर कोई भी एक पॉइंट है P that is at a distance of 40 centimetre. आपको बताना है बेटा ये जो पॉइंट पी है इस पॉइंट पी पर Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू क्या होगी। क्वेश्चन क्या है, पॉइंट पी पर Magnetic Field स्ट्रेंथ की वैल्यू हमें लिखनी है, इस पॉइंट पी पर Magnetic Field कितना होगा। और आपको दो कंडक्टर्स दिए हुए हैं, इनफाइनाइट लेंथ कंडक्टर है, एक के लिए तो करंट जा रहा है अंदर, एक के लिए करंट आ रहा है हमारा बाहर, और हमें Magnetic Field स्ट्रेंथ निकालना है, नेट Magnetic Field अपना कितना होगा। किस तरीके से इसको सॉल्व किया जाए कि हमारा नेट Magnetic Field आसानी से कैलकुलेट हो जाए। चलिए सोचो इसके बारे में कैसे सॉल्व करेंगे, फिर हम इसके कॉन्सेप्ट को निकालते हैं, फाइनल आंसर को फिर वेरीफाई करना कितना आंसर इसका आएगा। नोट डाउन करो, एकदम आसान सी प्रॉब्लम है, आसान से तरीके से सॉल्व होगी। बाकी मेरे साथ समझ लो किस तरीके से इसे हम सॉल्व करने वाले हैं, कैसे हम इसका आंसर निकालेंगे। देखो बच्चों, अगर मैं यहाँ पर बातचीत करूँ तो आपने पढ़ा है बेटा कि ये कोई भी वायर है, मुझे पॉइंट पी पर निकालना है, ये इसकी डिस्टेंस है, जो कि इसको सॉल्व करने पे पाइथागोरस यूज में लेने पे आ जाएगी आपकी 50 सेंटीमीटर, करेक्ट। इसके लिए direction of Magnetic Field draw करते हैं, Magnetic Field किधर होगा। तो फिंगर्स को तो पॉइंट, अ, थंब को तो करंट की डायरेक्शन में, फिंगर्स को पॉइंट की डायरेक्शन में, पाम हमारा इधर जा रहा है, डेट मीन इसके लिए जो Magnetic Field आएगा बी वन वो कहीं इधर आएगा। जो बी वन की वैल्यू हमारी आएगी, बी वन की वैल्यू अपनी कहीं इधर आएगी, क्लियर। सेम इसके लिए बातचीत करूं तो बेटा थंब को करंट की डायरेक्शन में, फिंगर्स को पॉइंट की डायरेक्शन में, जैसे इसको अगर मैं ज्वाइन करता हूं तो ये वायर ऐसे बनती, थंब को करंट की डायरेक्शन में, फिंगर्स को पॉइंट की डायरेक्शन में, तो यहाँ पर Magnetic Field हमारा कहीं इधर जाएगा, ये हमारा बी टू आएगा। आई बात समझ में नहीं आई? ये दोनों इस लाइन पर नहीं आएँगे, आपस में ये परपेंडिकुलर है, क्लियर है ये चीज़। इस तरीके से बी वन आएगा और इस तरीके से अपना बी टू आएगा।
आ रही बात समझ में? अगर बेटा मैं बी वन की वैल्यू लिखता हूँ तो इनफाइनाइट लेंथ वायर है तो आप इसको लिखोगे mu naught I upon of two pi R. बस आई की वैल्यू पुट कर दूँ, आर की वैल्यू पुट कर दूँ। आर मुझे पता है 50 सेंटीमीटर है, करंट 2 एम्पियर है, तो बी वन आ जाएगा। सेम वे में अगर मुझे बी टू लिखना है तो बी टू भी होगा अपना mu naught I upon two pi R. Value लिखना तो एकदम आसान है। Mu naught I, mu naught की वैल्यू हो गई four pi into ten to the power minus seven upon two pi, R है 50 centimetre, that is a point five, current is two, four pi से ये 2 टाइम्स गया, पॉइंट को अगर मैंने कट किया तो ये ten to the power minus one रह गया, जो ten to the power minus six रह जाएगा, जो आएगा four by eight. Four by eight को अगर बच्चों मैं इसे सॉल्व करूँ, four by five that is a point eight, तो ये बन गया eight into ten to the power minus seven tesla. Same इसका भी आएगा eight into ten to the power minus seven tesla. Strength of magnetic field बड़ी आसानी से निकाल सकते हो कि जो फर्स्ट के लिए बी वन आएगा वो इतना होगा, बी टू आएगा वो इतना होगा, ये तो फॉर्मूला से आ जाएगा। लेकिन अभी कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से सॉल्व नहीं हुआ है, मुझे तो नेट Magnetic Field निकालना है। इनके एंगल वगैरह के बारे में मेरे पास कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है कि ये एंगल क्या होगा। देखो बच्चों किस तरीके से इसको अब सॉल्व किया जाए कि इसकी एंगल इंफॉर्मेशन अपनी सॉल्व हो जाए। अगर मैं डायग्राम को बनाता हूँ, जैसे ये एक वायर है, Magnetic Field इसके परपेंडिकुलर है, क्लियर। अगर बेटा मैं यहाँ पर बातचीत करूँ, ये एंगल थीटा है तो ये इससे कितना एंगल बना रहा होगा, 90 माइनस थीटा। सेम दूसरी वायर का अगर मैं फ्रेम बनाता हूँ, आपको ये दूसरी वायर दी हुई है, Magnetic Field इसके परपेंडिकुलर है। अगर बेटा ये एंगल भी थीटा है तो ये क्या होगा अपना 90 माइनस थीटा। आ रही है बात समझ में? क्योंकि अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, इक्वल इक्वल ट्राइंगल है, ये 30 30 है, ये 40 है ही कॉमन, राइट। That mean मैं बोल सकता हूँ अगर मैं इनको नेट बनाता हूँ, ये पॉइंट है, इधर तो बच्चों हमारा जा रहा है बी टू, इधर बच्चों हमारा जा रहा है बी वन, और ये लाइन है, ये बना रहा है 90 माइनस थीटा और ये भी बना रहा है 90 माइनस थीटा। ये कुछ इस टाइप से एंगल आएगा। अगर मैं इनके कंपोनेंट लेता हूँ तो देखिए इसको अगर मैं कंपोनेंट्स में स्प्लिट करूँ तो इधर आएगा बी वन साइन थीटा और इधर जाएगा अपना B one cos theta. Same इधर जाएगा बेटू बी टू कॉस थीटा और नीचे आएगा अपना बी टू साइन थीटा। आई बात समझ में? कंपोनेंट ले सकते हो, nine, B two cos ninety minus theta बन जाएगा अपना साइन थीटा, राइट। अब बच्चों अगर मैं इसे सॉल्व करूंगा तो देखिए कॉस वाले से तो कॉस वाला component cancel out, net magnetic field that is equal to आ जाएगा B one plus B two sine theta.
अगर मैं B one plus B two करता हूँ तो ये तो आ गया sixteen into ten to the power minus seven. Sine theta अगर मैं लिखता हूँ तो थीटा मैंने ये लिया है, थीटा कितना हो जाएगा हमारा perpendicular upon hypotenuse, that is a three by five. इतना टेस्ला का Magnetic Field यहाँ पर लग रहा होगा और इसकी डायरेक्शन फाइनली किधर आएगी, downward, that means minus J के। आ रही है बात समझ में? तो समटाइम्स आपको ऐसा नहीं है कि वैल्यू निकालना तो आसान होता है, तो थोड़ा बहुत ट्रिकी कर सकता है डायरेक्शन के बेसिस पर। अगर डायरेक्शन के बेसिस पर भी ट्रिकी करते तब भी आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हो, ईजिली आप कॉन्सेप्ट फाइंड आउट कर सकते हो। बस आपको इस तरीके से इनको अरेंज करना है, आपके आंसर्स आते हुए चले जाएंगे। ठीक है, आप लिख पाओगे कि बी वन की वैल्यू क्या है, बी टू की क्या है और इनकी नेट डायरेक्शन हमें कैसे निकालनी है। तो इसे नोट डाउन करो, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। फिर मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पर और कैसी प्रॉब्लम हमारी यहाँ पर फ्रेम हो सकती है उसके बारे में हम बातचीत करते हैं। सॉरी, इसे नोट डाउन करो, फिर अगले कॉन्सेप्ट पर चलते हैं। चलिए बच्चों देखो अगला क्वेश्चन मैं ले लेता हूँ। लेट से आपको बेटा ये कोई भी एक Circular Wire दी हुई है। लेट से मैं ऐसे बोल देता हूँ, आपको ये कोई भी एक Circular Wire दी हुई है, ठीक है, ये कोई भी हमें Circular Wire दी हुई है, करेक्ट, जिसका रेडियस है बच्चों आर और ये इसका सेंटर है, दिख ही रहा है। और यहाँ से कोई भी एक वायर आ रही है जिससे करंट फ्लो हो रहा है इसमें आई, और फाइनली यहाँ से ये करंट रिटर्न हो रहा है। इस वाले एंड से तो करंट अपना एंटर कर रहा है और इस वाले एंड से करंट जा रहा है। आपको बताना है ओ पॉइंट पर Magnetic Field कितना हो। क्वेश्चन समझ लेना, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि इस वाली वायर से ऐसे करंट एंटर किया, करंट कुछ तो इधर डिवाइड हुआ होगा, कुछ इधर डिवाइड हुआ होगा। लेट से मैं बोल देता हूँ इधर I one गया होगा, इधर आई टू गया होगा और फाइनली रिटर्न कितना हो गया अपना, आई रिटर्न हो गया। आपको बताना है ओ पॉइंट पर नेट Magnetic Field क्या होगा। क्वेश्चन को देखो, समझो और सॉल्व करने का ट्राई करो कैसे ओ पॉइंट पर नेट Magnetic Field निकाला जाएगा। आपको बताना है ओ पॉइंट पर Magnetic Field की स्ट्रेंथ क्या होगी। करो बच्चों सॉल्व, कैसे निकालोगे ओ पॉइंट पर Magnetic Field।
कॉन्सेप्ट सोचो, बड़ा आसान सा है, ईजिली आप एक ही स्टेप में सॉल्व कर पाओगे। आपको बस समझना है कहानी क्या है। एक्चुअल में मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट की लर्निंग बताना चाह रहा हूँ कि कैसी कैसी प्रॉब्लम्स हमारी फ्रेम हो सकती है। बाकी मेरे साथ समझ लो कैसे सॉल्व करेंगे। देखो बच्चों, हुआ क्या होगा, यहाँ पर इस वायर से I current गया होगा, ये I current फिर फर्दर अपना डिवाइड हुआ होगा, ऊपर गया होगा, लेट से I one नीचे चला गया आई टू, अल्टीमेटली इसमें रिटर्न हो जाएगा आई, राइट। लेट से मैं बोल देता हूँ बेटा ये दोनों वायर यहाँ पे एंगल फॉर्म कर रही है थीटा, करेक्ट। अब देखिए अगर यहाँ पर I current जा रहा है तो एक तो सेगमेंट ये है, एक ये सर्कुलर सेगमेंट है, एक सेगमेंट ये है। अगर मैं बी वन और बी थ्री के लिए Magnetic Field की बात करूं तो ये दोनों तो बेटा इसी के ऊपर आ गए, तो इनके लिए तो Magnetic Field जीरो होगा, ये तो पॉइंट के ऊपर ही आ गए, तो इन दोनों के कारण तो Magnetic Field जीरो होगा। जो Magnetic Field होगा वो ओनली इस सर्कुलर सेक्शन के लिए होगा जो मुझे कैलकुलेट करना है। मैं कैसे भी इस सर्कुलर सेक्शन के लिए Magnetic Field लिख लूँ तो मेरा आंसर बड़ी आसानी से आ जाएगा। सिंपल सा तरीका है। चलिए लिखने का ट्राई करते हैं। अगर बेटा मैं पहले ऊपर वाले सेगमेंट के लिए लिखता हूँ तो यहाँ पर इसका एंगल थीटा है, तो ये रह जाएगा हमारा टू पाई माइनस थीटा। तो आप लिख सकते हो बेटा अपर सेगमेंट के लिए magnetic field that is a mu naught I upon four pi R, angle कितना है अपना टू पाई माइनस थीटा और इसमें करंट है I one. Same अगर मैं लोअर सेगमेंट के लिए Magnetic Field लिखूंगा तो ये होगा हमारा मी नॉट करंट है I two upon four pi R multiplied by theta, correct. Direction की अगर मैं बातचीत करूंगा, फिंगर को कर्ल किया, थंब अंदर जा रहा है, तो इसके लिए Magnetic Field आएगा इनवर्ड डायरेक्शन में। इसके लिए अगर मैं बातचीत करूंगा तो Magnetic Field जाएगा हमारा आउटवर्ड डायरेक्शन। इसका Magnetic Field होगा इनवर्ड में और इसका Magnetic Field होगा अपना आउटवर्ड में। इस तरीके से आप अपर सेगमेंट के लिए Magnetic Field लिख सकते हो, आप लोअर सेगमेंट के लिए भी Magnetic Field लिख सकते हो, लोअर सेगमेंट के लिए भी क्या होगा, ठीक है। अगर मैं बेटा नेट Magnetic Field लिखता हूँ तो नेट को आप बोलने वाले हो that is a B U minus B L. Minus क्यों हुआ, एक इनवर्ड है एक आउटवर्ड है, तो अल्टीमेटली माइनस हो जाएगा। That mean मैं बोल सकता हूँ बेटा यहाँ पर net Magnetic Field that is equal to होगा mu naught I one upon four pi R two pi minus theta minus mu naught I two upon four pi R multiplied by theta.
करेक्ट। आ रही है बात समझ में? ये net Magnetic Field upper segment के लिए लिख लिया, एक मैंने लोअर सेगमेंट के लिए लिख लिया। इस तरीके से मेरा Magnetic Field बनेगा। अब देखिए जस्ट मुझे बेटा यहाँ पर इनको I one और टू पाई माइनस थीटा कैसे भी इनको मैं सॉल्व कर लूँ, क्योंकि ये डेटा मैंने आपको क्वेश्चन में नहीं दिया है, तो अपना आंसर इजीली कैलकुलेट हो जाएगा। अब समझ लेना यहाँ पर कॉन्सेप्ट है क्या है, क्या कॉन्सेप्ट यहाँ पर बनने वाला है। जैसे अगर मैं इस सेगमेंट का नाम बोलता हूँ, मान लो बेटा इस पॉइंट का नाम है ए और इस पॉइंट का नाम है बी, ये वाला पॉइंट है ए और ये वाला पॉइंट है अपना बी, करेक्ट। तो अगर मैं यहाँ पर इन पॉइंट ए और बी के रेस्पेक्ट में बातचीत करूँ तो मैं बोल सकता हूँ ये ऊपर ये जो वायर है इसका अपना एक रेजिस्टेंस है, नीचे का अपना एक रेजिस्टेंस है। ऊपर की वायर पे जो पोटेंशियल आएगा वही नीचे की वायर पे आएगा। Potential on upper half that is equal to होगा पोटेंशियल ऑन लोअर हाफ। जितना पोटेंशियल ऊपर के पर होगा उतना पोटेंशियल नीचे के पर होगा। ओवरऑल मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ I one into resistance of upper half that is equal to होगा I two into resistance of lower half. Clear? अगर बेटा मैं यहाँ पर लिखूँ रेजिस्टेंस क्या होता है, rho L upon A, that is R पूरी वायर सेम है तो रजिस्टिविटी भी सेम होगी, एरिया भी सेम होगा, ओनली डिफरेंस किसका है, लेंथ का। तो मैं बोल सकता हूँ रो एल को कितना लिखोगे तो ऊपर वायर की लेंथ हो गई two pi minus theta multiply by R upon A, which is equal to ये होगा आई टू, लोअर वायर का रेजिस्टेंस क्या होगा, rho R theta upon A, rho L upon A. L को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, आर थीटा, क्योंकि आर्क लेंथ आपने पढ़ा हुआ है। अगर मैं यहाँ पर सॉल्व करूँ रो आर ए से तो रो आर ए अपना क्या हो गया, कैंसिल आउट, डेट में यहाँ पर प्रूफ हो जाएगा I one two pi minus theta equal to अपने आई टू थीटा के। तो ओवरऑल जो नेट Magnetic Field आएगा वो इसके लिए भी क्या जाएगा, जीरो। करंट इस वे में डिवाइड होगा कि overall net Magnetic Field symmetric structure में अपना जीरो बन जाए। एकदम आसान सी कहानी है, सिंपल वे में आपको समझना है कि जो अपर सेगमेंट पे पोटेंशियल होगा वही पोटेंशियल लोअर सेगमेंट पे होगा। ओवरऑल जैसे ही मैंने पोटेंशियल को सेम किया तो I one two pi minus theta which is equal to हो जाएगा अपना आई टू थीटा के, overall net Magnetic Field zero होगा। और कहने का मतलब क्या है बच्चों कि अगर आपको इस तरीके से सिमेट्रिक पैटर्न दिया जाए तो सिमेट्रिक पैटर्न के लिए ऑल टाइम सिमेट्रिक सेंटर पे Magnetic Field जीरो आएगा, क्योंकि करंट इस तरीके से डिवाइड होगा कि नेट Magnetic Field अपना जीरो बन जाए। आ रही है बात समझ में? चलिए तो इसे आप नोट डाउन करो और क्वेश्चंस मैं आपको इस सिमेट्रिक पैटर्न पे बना के बताता हूँ, उनके लिए भी Magnetic Field की वैल्यू अपनी जीरो ही आएगी। ठीक है, लिख लो इसे, फिर अगले और क्वेश्चंस की हम बातचीत करते हैं।
चलिए जैसे और मैं सेगमेंट ले लेता हूँ। लेट से आपको बेटा ये कोई भी एक स्क्वायर दिया हुआ है, करेक्ट, या मैं कोई दूसरी ज्योमेट्री ले लेता हूँ। लेट से आपको बेटा ये कोई भी एक ट्राइंगल दिया हुआ है, करेक्ट, ठीक है, या मैं एक और ज्योमेट्री ले लेता हूँ। इस टाइप से आपको एक रेक्टेंगल दिया हुआ है, क्लियर। या बेटा और ज्योमेट्री मैं ले लेता हूँ जो भी इसमें अवेलेबल है। कोई भी क्लोज ज्योमेट्री हमें इस टाइप से अगर दी हुई है, ठीक है, इसमें मैं बोल देता हूँ ऐसे अपना करंट जा रहा है आई, इस वाले एंड से करंट फ्लो हो रहा है आई और इस वाले एंड से करंट निकल रहा है आई। आपको बताना है ओ पॉइंट पर Magnetic Field क्या होगा। या मैं ऐसे बोल दूं बेटा, इस वाले एंड से करंट जा रहा है आई, इस वाले एंड से करंट वापस निकल रहा है आई, ठीक है, ये इसका सेंट्रोइड पॉइंट है, इस सेंट्रोइड पॉइंट पर Magnetic Field क्या होगा। या मैं ऐसे बोल देता हूँ इस वाले एंड से करंट जा रहा है आई, इस वाले एंड से करंट वापस निकल रहा है भाई आई, तो आपको बताना है बेटा इस वाले एंड पर पॉइंट ओ पर Magnetic Field की वैल्यू क्या होगी। आपको कैसी भी सिमेट्रिक स्ट्रक्चर दिया जाए, आपको निकालना है इनके सिमेट्रिक सेंटर पर Magnetic Field की स्ट्रेंथ क्या होगी, Magnetic Field की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए बच्चों, इनको सॉल्व करने का तरीका एकदम सेम है। लेट से यहाँ पर I one current गया, इसमें आई टू गया, तो इससे रिटर्न आ रहा होगा आई टू, इससे रिटर्न आ रहा है I one, overall आई वापस चला जाएगा। इन दोनों के लिए तो Magnetic Field जीरो होगा क्योंकि पॉइंट वायर के ऊपर आ गया। और इन दोनों का अगर Magnetic Field निकालोगे ऊपर तो यहाँ पर पोटेंशियल के कारण करंट ऐसे डिस्ट्रीब्यूट होगा कि नेट Magnetic Field जीरो आए। तो कहने का मतलब क्या है, अगर आपको कोई भी सिमेट्रिक स्ट्रक्चर दी हुई है तो सिमेट्रिक स्ट्रक्चर के लिए Magnetic Field की वैल्यू जीरो होती है। क्लियर? जैसे अगर बेटा मैं इसके लिए बातचीत करता तो यहाँ पर करंट ऊपर जा रहा है I one, इसमें से जा रहा है आई टू, यहाँ करंट इस वे में डिस्ट्रीब्यूट होगा कि सेंट्रॉइड पर नेट Magnetic Field जीरो आए। क्लियर? कि जो सेंट्रॉइड पर नेट Magnetic Field निकालोगे वो जीरो आएगा। यहाँ पर पोटेंशियल के कारण करंट की वैल्यू का डिस्ट्रीब्यूशन इस हिसाब से जाएगा कि नेट Magnetic Field अपना जीरो हो जाए। तो आपको कोई भी सिमेट्रिक स्ट्रक्चर दी हुई है, अगर वो कंप्लीट स्ट्रक्चर है तो करंट इस वे में डिवाइड होता है कि ओवरऑल नेट Magnetic Field अपना जीरो हो जाए। यहाँ पर भी नेट Magnetic Field की वैल्यू जीरो आई।
चाहे मैं आपको क्यूब बना के दे देता, अगर आपको बोला है कि ऐसे कोई भी एक क्यूब दिया हुआ है, ये एक सिमेट्रिक स्ट्रक्चर है, इसमें करंट इधर जा रहा है आई, इधर से आ रहा है आई, ठीक है, तो सेंटर पॉइंट पर अगर आपको Magnetic Field लिखना है तो सेंटर पर जीरो आएगा। ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा कि नेट Magnetic Field अपना जीरो हो जाएगा। क्लियर? तो इस टाइप के अगर न्यूमेरिकल दिए जाएं तो इनमें तो हमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, डायरेक्टली Magnetic Field की वैल्यू को हमें जीरो पुट कर देना है। आ रही है बात समझ में? तो देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पर आपको बताया है कि अगर आपको कोई भी Circular Wire दी जाए या कोई Circular Arc दिया जाए तो उसके लिए Magnetic Field को कैसे लिखेंगे। सेम Circular Arc को अगर स्ट्रेट कंडक्टर से कंबाइंड कर दें तो Magnetic Field को हमें कैसे लिखना है। कोई भी आपको कैसी भी प्रॉब्लम दे दे, आप Magnetic Field की वैल्यू को बड़ी आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। एक सिंपल का सिंपल पैटर्न है, उस पैटर्न को हमें फॉलो करना है, Magnetic Field की वैल्यू हमारी कैलकुलेट हो जाएगी। क्लियर? स्टिल अगर आपका कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है स्ट्रेट कंडक्टर और Circular Arc के लिए, तो you can ask on your respective Telegram group. So thank you for watching this video. Now we'll continue next topic in next video. Thank you.